राम राम दोस्तों जैसा कि हम सब अभी देख रहे हैं बारतिय रेल अपनी स्पीड, एक्सिलरेशन, ट्रेक्स और लोकोमोटिव्स इन सब के जड़िये नए नए इनोवेशन्स करके कैसे खुद को बेटर बनाने की कोशिश में जुट गई है इसी कोशिश के तहट हमारे रेल मंत्री पिउस गोयल जी ने अभी से कुछ दिनों पहले हमारे देश के दो महत्वपूर्ण रेलवे कोरिडोर्स को सेमी हाइ स्पीड बनाने का एलान कर दिया है जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने यानि कि अब इन कोरिडोर्स पे फ्यूचर में हमारी ट्रेंज 160 किलोमीटर पर आर की ओपरेशनल स्पीड में आराम से चल सकेंगी दोस्तो इस प्रोजेक्ट में जिन रूट्स की पसंदगी की गई है उसमें से पहला है नई दिल्ली से हावडा तक और दूसरा जो रूट है वो नई दिल्ली से मुंबई तक साथी साथ इसी प्रोजेक्ट के अंतरगत इन दोनों रूट्स को डेवलप करने में रेलवे इन पर टोटल 13,000 करोड रूपे का खर्च करने जा रही है जिसके तहट 6,684 करोड अमारी नई दिल्ली से हावडा वाले रूट पे खर्च किये जाएंगे जो 1525 किलोमेटर का नई दिल्ली से हावडा तक का सफर है वो तेह करने में हमें 17 घंटे लगते थे जबकि इस नई प्रोजेक्ट के आज आने से हमारी ट्रेंज जब 160 किलोमेटर पर आर की स्पीड में चल सकेंगी तब सिर्फ हमें ये सफर तेह करने में मेहज 12 घंटे ही लगेंगे इसी तरह फिलाल हमें नई दिल्ली से मुंबई के बीच का 1413 किलोमेटर का सफर तेह करने में साड़े 15 घंटे लगते है और जब ये ट्रेंज 170 किलोमेटर पर आर की स्पीड में चल सकेंगी तब हमें सिर्फ 10 घंटे ही लगेंगे तो दोस्तों हम तो यही दुआ करेंगे कि जल्द से जल्द रेलवेज अपना एक प्रोजेक्ट पूरा कर ले ताकि हमारे ट्रावेलिंग टाइम में कमी आए हमारी ट्रेंज से एक अच्छी स्पीड में चल सके और साथी साथ हमें अच्छी फेसिलिटीज मिल सकें लेकिन दोस्तों मैं इस स्पीड भरे रोमांच कारी सफर का अनुभाव लेने के लिए काफी वक्त तक इंतिजार करना पड़ेगा क्योंकि इसकी जो डेडलाइन है वो 2023 रखी गई है और इस प्रोजेक के इश्यू होने से इसके चार साल के अंदर इसे रेलवे को कम्पलीट करके देना है तो चलिए दोस्तों मिलते हमारे नेक्स वीडियो में और सबसे पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेर और कमेंट जरूर से करे और अभी के लिए सिर्फ इतना आई मिलते हैं हमारे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए भारत मता की जाए, जाए हिन एंड गौड ब्लेस यू अल